ग्यारह तारीख से 48 घंटे के लिए, 48 आवर्स के लिए मतदान से पूर्व किसी प्रकार का प्रचार नहीं होगा, मगर उसके बावजूद 11 तारीख से बाद कल 12 तारीख को Congress पार्टी ने अपना घोषणा पत्र जारी किया है। यह अपने आप में बहुत ही दुखद है, यह संविधान के साथ खिलवाड़ है और यह पहली बार नहीं है जो Congress पार्टी इस प्रकार से कर रही है। Congress पार्टी ने कई बार संविधान के साथ इस प्रकार का खिलवाड़ किया है और मुझे कहते हुए कोई गुरेज नहीं है, Congress पार्टी के दिग्गज नेता, तथाकथित दिग्गज नेता राहुल गांधी चुनाव आयोग को वो कभी सीरियसली लेते ही नहीं। उन्होंने कभी भी चुनाव, चुनाव आयोग को एक अच्छे दृष्टिकोण से देखने की बात कही नहीं, हमेशा चुनाव आयोग के खिलाफ कहते रहे हैं। और जिस प्रकार से कल राहुल गांधी की पार्टी ने चुनाव आयोग के नियमों की धज्जियां उड़ाई है, मुझे लगता है हमारे पार्टी ने तो कंप्लेंट किया ही है, इस पे कार्यवाही होनी चाहिए। और साइलेंट पीरियड में भी घोषणा पत्र जारी करके जिस प्रकार से रांची में कॉन्स्टिट्यूशनल संविधान की धज्जियां उड़ाई गई है, मुझे लगता है चुनाव आयोग को इसका संज्ञान लेना चाहिए और Congress पार्टी के खिलाफ कार्यवाही भी होनी चाहिए। केवल।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।